अधिए गाइज वैलकम बाइक टु दे निव वीडियो तर कैसे हो आप सभी लोग अच्छे होंगे तो आज के एपिसोड के अंदर गाइज आप सभी का स्वागत है आप सवाइल इवाल्ड का एक अपिसोड है इसके अंदर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है एंड देखा होगा एक आरजी मेरे पीछे पड़ गया तो इसले मेरे को खूदना मनला भागना पड़ा फटाक से तो अभी यह देखो वहां पर है वो भुली राइनो इसी को आज जो टेम करने आलो एक्चुली हम जोए गाई इसको पिछले एपिसोड में आपने देखा होगा हमने बिवायल प्लाटपार्म को एक बेस बना लिए तो अराम से लग टेमिंग कर सकेंगे तो इस बजह से जो है अब हम लोग इसको उसको यहां पर यहां पर टेम नहीं करेंगे विकास आप लोग देख सकते हैं मिर पास आर्मर तो स्वेश्च कपड़े मिर पास निया और यह इसको टेम करने का लेकिन अने वह बीर लगता है उसके लिए लगती अफ्र वह पास अजा जाएगी ना तो मैं कर लूगा आएंड यहां particular में जो इनस पर लेकर लेकर यहां पर तब वह मैं सिप कर लेता हूँ बिकॉज मेरे हेल्फ तूरी सिट डाउन हो गई थी तो अब काम करते है शॉटगन से इसको उड़ा देते फटाफट से बस ये मिलको नीचे उतर कि मालना पड़ेगा हुआ हुआ है बहुत इसको माना तो चलो यह तो मर आए हम से इसको मार भी देता हूं मैं कुई है तो नहीं है यह वह पर मिल जाएगा इसा बहुत सार शेल है वह अब यह लग गया पीछे शिट यार अब भाई है यह लग हो रहा है अरे नीचे आज एक सिकन मैं इसको जल्द और इस्यों था भाई आजा नीचे चल जल्दी आ ओए आजा भाई ये क्या कर रहा है तू ये क्या सीन हो रहा है नीचे आजा प्लीज भाई वाई ओभाई सर सर नीचे आजा सर पेट्रोज और खाऊगे आप एक सेट में हासे जंप ओशिट मेरा ये वी जग्गू भी चूट चुका यार भाई नीचे आजा प्लीज यार क्या कर रहा है भाई बहुत गलत सीन हो रहा है याप है मिलको इसको उड़ाना ही पड़ेगा मिलपास कोई दूसरा वे नी यह नी यह नी नी मिलको शॉट गन से उड़ाना पड़ेगा अब यह मरेगा ड़िए जग्गू मेरे एल्प कर रहा है ओ भाई सब्सक्राइब अजब इदर आप प्लीज अरे यार मैं चडी नी पा रहा है ऐसा क्यों हो रहा है मेरा भाई मनलब पेट्रो को देखो काई मैं इन्वाइट यह कर रहा हूं पर यह आ क्यों नहीं रापिर अब इसको विसल तो दे रहा हूं ना ओल पे दे रहा हूं पर से दोनों सुन रहे है मेरी बाद फिर आसा क्यों हो रहा है कि अरे आजा यार प्लीज भाई दूसरा खत्रा आजाएगा दूसरा यापर प्लीज भाई सर नीचे आजाओ यार भाई यह क्या सीन है यार इसका देखने तो अब सब तो सही है अच्छा मैं दूर जाके दिखते हो शायद आजाए वो ओ भाई अच्छा इसका यह शायद से वह डिस्टन्स जो होता है वह हाय होगा मेरे मतलब से मैंने के पास जाने के लिए एक बार किया था वो वाल कानों इसको पास जाने के लिए तो शायद तब से होगा में भी तभी रुका रिवाई दर इसको मार लेता हो इससे पैल्ट मिलेगा क्या मेरे को चीक है चलो कोई दिखकर नहीं मिल तो गया सब बाकी ओ यह काम की चीज़े वैसे इन सब को यह रिसोर्स में को अप्तेक यूज में अब इनका क्या यूज है ना यह सिंग वगरा वगरे पता नहीं तो चलो कोई नहीं अभी बेस पर जाते हैं फटाफट से हम लोग एंड एस सेटेमबर है मेरे पास तोड़े से तो उससे फिर रिवाई करेंगे इसको अन मस्त टेम बीम करेंगे देखते वाई मुली राइन तो अभी हम लोग क्या करते है इसको जो है रिवाइव करते है आज एंड यह दो को मैंने 46 आशन टेमबर यहां पर कर लिया ले लिया मैंने बिकॉज मेरे पास पहले 12 देख सकते हैं 29 लगते तो इसलिए मैंने थोड़े जाधा ही ले लिए आगे भी काम ही आएंगे वैसे सब्सक्राइब कर सकते हैं तो चलो अभी मैं जो इसको रिवाइव कर लेता हूं यहां पर मेरे कुछ करना नहीं है न डोर रहने देता खुला विकॉस देसे मेरे को बाहरी जाना पड़ेगा वहना है मेरे कुस्तिंग में उड़ा देगा 22 लेवल का है तो अच्छा का सा पा तो अभी निकलते हैं से इसके दोनों फेर की बिच में आल देखो कितना लंबा गया है वहाई साब हो डर गया है वाई यह अचनक से आ गया वाई जो इक्वेस सब को ड्राता है वही जो सबसेड़ता है मैं उससे डर गया वाई चलो कोई नी फॉर्स्टीम इस भाई पहले ह अब से आजा वाई मोटे जिज़र हो इक्या हो रहा है याँ घ्लिच पेंग इस भाई ये मिलको कैसे मा चलो ऐसे ठीके चलो जाई जा रहा है अए रूप भाई वाई किदर जा रहा है यहां कर और कर कर ट्राइक शायद हाँ बाई कर गया शायद तुनिकल जाए गा बास कर तोड रहा है यह भाई मेरा डिफेंस मत तोड़ा यार बाद में करना अगा बस मेरे को याद रहे कि मेरे को रिपेर करना है वरना कोई डायनो फिर से तोड़ देगा और यह मेरे को उड़ाने वाला है को बहुत जल्दी अंकॉंशियस हो गया लेवल 22 का है मैं सोचा और एरोस तो खाएगा यह चलो कोई नहीं अनकॉंशियस हो गया तो हो गया देखो एक सेट इसके मैंने एरोस तो निकाल लिए अब एक क्राम करते हैं इसको जो हैना भूका रखता हो अब इसको खाना नहीं दे कि इसको भूका रखूंगा और मैं जाता अभी थोड़े से काम भी मेरे कर लेता वुडबीड कलेक करते बैटंगा वी कुछ कांता है नहीं तबता राद भी नहीं वरना सो जाता और इसली भूका हो जाता है तो गाइस वापस हम लोग आ पर आ चुक है और इसको बहुत देर वेट कर आए वेदर भी देख सकते पूरा चेंज हो चुका है बस इसको नार्कोटिक खिलाते रहता हूं मैं अब इसको खाना दे देते एंड अब राइनों है वाई राइनों क्या बैरिस काते है चलो कोई सब्सक्राइब करने जाओंगा ना तो भी दो दिन लग जाएंगे वेस्ट होने में सबको इतना अगर कोई डाइनों बैरिस खा रहा है तो मिलको तो अच्छी चीज़ है वह मीट कैसे खराब हो जाता है ना बार बार तो सब में रिप्लेस करते हैं तो ठीके चलो कोई दिक सब्सक्राइब करेंगे वैसे वैसे उनका लेवल बढ़ता है तो एक साथ मतलब एक तरीके से सेमी हो गया बट आइटिंग यह थोड़ा सा इजी है में बढ़ रहा है लेकिन मिलको लगता है मिलको थोड़ा ज्यादा देर रखना चाहता वो इसलिए क्योंकि इसका होने आला था तो मिलको लगता है 60 तक आइटिंग यह जाएगा उससे उपर मिलको नहीं लगता है जाएगा देखते है अभी ओ फिप्टी तक ही गया चलो कोई नहीं ठीक है 50 तक भी ओके चलो अभी थोड़ा वेट करना पड़ेगा देको इसका फूड़ फूल हो चुक है तो आइटिंग में को इसको और भूका रखना चाहिए लेकिन फॉस्ट टाइम हो गया चलो कोई नहीं थोड़ी तेर में आते हैं अब है तो गाइस वापस आचुके एक बार हम लोग और यह देखो भाई वुली राइनो टोटली रएडी है मैं सीधा वो रात होने आली तो इसका नर्कुतिक फुल करके गां मिसका टॉर पर आफ अब लोक देख सकते इसको अभी तो अब एक काम करते हैं इसका जो सब निकाल लेता हुँ मैं विकाज इसको इसको मोटे को इसके अंदर इसको नहीं ले सकता में बाई तना मोटा ये तो इसको आम लोग यहां पर मैं इसको टेलीपोर्ट मारूंगा तो यह मैंने खोला यह गया मैं टेम्स में सबसे नीचे होगा इतिंग सो यह रहा यह रिक्वेस्ट लॉल मैंने तो सब पहली खाली कर लिया तुम क्या भाई नोटीस दे रहे हो फिर चलो सब खाली के अब वेट करते हैं रिक्वेस्ट तो किया है मैंने बस थोड़े से चंद घंटे जंगंटे नी दो मिनिट का वक्ते तब तक अपून इसका सैडल बना लेत सारा सामान है इसमें तो वुली राइनो को साडल है एंड याल मिलको इनकी एक अजीब चीज लगती है लोग सैडल का नाम अलग देजी समें वुली राइनो रिचो रूचो सारस असा तो लिखाता तो अनलब सही से नाम मैं पहले प्रूज हो गाया था जब मैं ट्राइक को टेम कर रहा था ना तो ट्राइक सारस ऐसा कुछ तार यह ट्राइक का तो तो मैं बहुत टाइम तक कन्फ्यूस था कि सैडल उसी का होगा कि ट्राइक नाम से कोई और है शॉट परम देते तो थोड़ा जीब है बट जैसे जैसे गेम कहलेंग एक्सपेंस बढ़ते जाता है यह तो यह सोतर है तो यह मेरा प्यासा प्लेयर इसको पाली भी पिला दिया तो चलो भाई अब कितना देर लगे और अब तक तो एट लीस हो जाना चीए ता मलब आ आ जाना चीए ता रहें वंद्ध में कहा तक हूआ है भूल होने वाला है बहूत ही जल्द अन्बस भीना इसको देता हूं मैं पहले भाई खाना नी चीनुगा भाई तुमसे मैं एंड चले इसको साडल भी लगा लिया है अब सबसे इंपोर्टेंट चीज यह होती वाई कि चेक करें डाइनो कुछ काम का है भी कि नहीं कि मेरे को आगे बहुत सारे डाइनो भी छोड़ने ओप सुरि मेरे आज़ी बाई लो यहां सो सॉरी मैं आपको दख्का दिया अब क्या एक सेकिन इसके फॉष्स च्रायमेरी से कटार्च ओक रोपर भी कुछ भी नहीं है यह और शीच बागता है इतना ही है और मारता है बस और कुछ तो हैं नहीं लिजश्ट डवल टैप से संबा और कुछ नहीं है कि यह क्या सीने वाइस का मतलब हो कि इसको उड़ाते एक बार हो भाई ओवाई इसने 21 में मार दिया स्भाई साब अरहां यह नौन वेज निया ना तो यह खाएगा नियुको थेरीज इनो सौर कैसे बैरीज खाता है भले बट लेता मीड भी है मारने के और करेंड और की स्पीड बढ़ एंडिये अच्छा इसकी स्पीड बढ़ एक्साम में अब सम्झाव मुझा यह तो इसका सीन ऐसा है कि इसकी स्पीड पड़ती है जैसे भातेले लेकिन इसका स्टैमिना बहुत बेकार इसकिस मादब एट्राइट की तरह काम गाता है साथा तो यह तो नहीं आए जाए इसका स्टामिना बहुत बेकार है इसका सबसे जादा फोकस ना इसके स्टामिना पर करना होगा एंड मैं इसको यूज करूंगा आगे हम लोग इस पर फोड़ी वीडियो तोड़े यह करेंगे कि हाएंडे इतना लाल रंगीला भ्रॉं तोरम लाने वह दोने में एक मेंट लक के बता देना आप लोगों को पता हो तो एंड देखू अगर नेम बता सकते हो कोई अच्छा तो बताओ कुछ धूंदेंगे इसके लिए अभी फिलाल तो कोई नेम नहीं दिया है मैंने इसको लेकिन बताओ अगर तुम लोग के मन में कोई अच्छा नेम भी हो तो हम लोग जरू सको वो नेम देंगे तो आशा करता हो आज का एपिसोड आप सभी को पसंद आया होगा तो अगर आपको एपिसोड पसंद आया हो तो आप देखो है फोचके तो लाइक करना लेकिन कमेंट शेर करना है तो करो लेकिन सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत जाना ठीक है तो चलोगा इस मैं मिल तो आपको ऐसी और एक नेपिसोड में नेक्स्ट अपिसोड में आप उनकुछ ऐसे धमाल करेंगे कुछ ऐसी टेम करन बाइ बाइ